घसीट कर ले जा रहा है तो वो लॉ एंड ऑर्डर का विषय नहीं था क्या? और इतनी बड़ी घटना घट गई, आप एक्टिव नहीं हुए, जब हल्ला हंगामा शुरू हुआ तो आप गिरफ्तारी कर रहे हैं, और गिरफ्तारी चार कैसे, हम कह रहे हैं चालीस है तो क्या करोगे? अब हम पुलिस से पूछ रहे हैं कि चालीस थे, है क्या जवाब आपके पास? आपने कैसे मान लिया कि वही चार थे? ये अपने आप में एक प्रश्न बना हुआ साहब। उसकी हड्डी तोड़ दी गई, चार लड़के, एक लड़की का हड्डी पंजरी नहीं तोड़ सकता, जुबान नहीं काट सकता, ठीक है। और वो खेत में वीरान में भी वो लड़की अगर चिल्लाएगी ना, चार लड़के के काबू में नहीं आएगी। और मनीषा कोई माने टूटी मरी बीमार लड़की नहीं थी, वो बहादुर लड़की थी, स्वस्थ लड़की थी, इसलिए चार नहीं थे। ये सीबीआई जांच होनी चाहिए और अधिक थे उनकी भी गिरफ्तारी हो। देखिए, इसको अलग-अलग दृष्टि से लोग देख रहे हैं, कोई तो जातीय दृष्टि से देख रहा है, कोई किसी और दृष्टि से देख रहा कि अपराधियों का हाथ होगा, लेकिन मैं कहता हूँ मानवता की दृष्टि से इसको देखा जाना चाहिए। और अगर इस तरह के विषयों पर जातिवादी सोच हावी हो जाएगा तो ये कहीं से भी बेहतर नहीं होगा। मानवता के नाते जब आप देखेंगे तो वो बहन मनीषा किसी की बहन हो, वो मेरी भी बहन हो सकती थी। उस जगह पर अगर इस तरह की घटनाएं बढ़ने लगेंगी तो मेरी बहन मेरी बेटी के साथ भी हो सकता है। कोई बाप खड़ा होके एकांत में ये सोचे कि उसकी बेटी के साथ यदि ऐसा हुआ होता तो उस पर क्या बीतता। आपने कहा कि पूरे देश में उबाल है, मैं कह रहा हूँ नहीं है उबाल, ये मैं कह रहा हूँ, इसलिए मैं ये बातें कह रहा हूँ। जिस प्रकार से प्रतिरोध होना चाहिए, जिस तरह का विरोध होना चाहिए, सरकार को जिस तरह से दबाव में लाने का प्रयास होना चाहिए, अप टू now मैं ये कह सकता हूँ कि अभी तक इसमें हम सफल नहीं हो पाए। और ये हमारा दुर्भाग्य है, देश का दुर्भाग्य है, समाज का दुर्भाग्य है कि निरंतर इस तरह की घटनाएं घट रही हैं, लगातार, without any gap, continue, daily एक खबर आप देखें।
लग रहा है जब डेली इस तरह की घटना हमारे देश के समाज के बीच में जब ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं तो पब्लिक सड़कों पे उतर क्यों नहीं रही है? और सड़कों पे उतर रही है तो फिर क्या हो, ऐसा क्या हो रहा है जिसकी वजह से लोग बाग अपने आप पे डिवाइड हो जा रहे हैं और एक जगह इकट्ठा होकर के इसका प्रदर्शन नहीं कर पा रहे? क्या
आप, आप देखें कि अभी संभल से मुझे फ़ोन आया, संभल में एक गिरोह है, वो सोशल मीडिया पर मुसलमानों को गाली दे रहा और वो ये कह रहा है कि ये जो वाल्मीकि समाज सड़क पर उतरे हैं, मुसलमानों ने इनको वरगला कर उतारा। पहले लफ्ज शब्द समझिए। अभी परसों मैं पंजाब गया हुआ था, पंजाब संगरूर गया हुआ था, वहाँ आ, किसान आंदोलन किए, सड़क पर आए, पटरी पर आए, उन्होंने टेंट लगाया, तो वहाँ कुछ मुस्लिम भाइयों ने उनके लिए लंगर का इंतजाम किया। आज तक चैनल, आज तक की बात कर रहा हूँ, आज तक वो जो न्यूज़ चैनल है उसने न्यूज़ लगाया कि धरने में धर्म और ये मुसलमान खाना खिलाकर किसानों को बरगला रहे हैं, मैं उसका क्लिप आपको दे दूंगा। जब देश की मीडिया ये कहने लगेगी, यानी किसान धरने पर किसान हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई होता है क्या? नहीं होता ना। और खिलाने वाला अगर 20 व्यक्ति है, उसमें 4 टोपी वाला भी अगर है तो उसका आप धार्मिकरण कर रहे हैं, ये दुर्भाग्य। अभी मनीषा के साथ यही हो रहा। संभल की बात अभी की बता रहा हूँ, एक घंटे पहले किसी साथी से बात हुई मेरी, उन्होंने कहा कि हाँ सोशल मीडिया पे सारे लोग लिख रहे हैं, मैंने वो बजरंग दल वाले आरएसएस वाले, कि ये मुल्ला लोग जो है वाल्मीकि समाज को बरगला रहा। मतलब लिखने का जान रहे हैं, ऐसा है नहीं, उनको भी पता है नहीं लिखने वालों को, लेकिन लिखने वाले का एजेंडा ये है कि हर बात को धर्म की तरफ मोड़ो ताकि इसकी धार कुंद हो जाए, धार कुंद हो जाए। अरे भाई मैं मुसलमान हूँ, मैं भारतीय नहीं हूँ क्या? मैं मैंने अन्याय के खिलाफ बोल नहीं सकता हूँ क्या? मैं अत्याचार के खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकता हूँ क्या? एट्रोसिटी होगी मेरे मुंह में जबान नहीं है क्या? तो अगर मैं बोलता हूं तो मैं भारतीय होने के नाते बोलता हूं, समाज के दुख दर्द की बात करता हूं, मानवता की बात करता हूं। आप धर्म से जोड़ देंगे टोपी और दाढ़ी होने के नाते, तो इसका मतलब आप अप्रत्यक्ष रूप से ये कहना चाहते हैं कि यदि टोपी दाढ़ी है तो तुम कुछ नहीं बोलो। कल को कहेंगे तिलक है तो कुछ नहीं बोलो, परसों बोलेंगे अगर वो जो पहनते हैं हमारे बौद्ध बनते तुम कुछ ना बोलो। यानी हर चीज़ को आप धर्म के दृष्टि से देखेंगे।
तो क्या लग रहा है कि जो हाथरस की जो घटना है उसको भी धर्म से जोड़ा जा रहा है?
जोड़ने का प्रयास किया जा रहा, मतलब ये दो दो इनके पास टारगेट है। एक वो देखिए ये क्या है, साइकोलॉजिकल इनके पास एक गेम है जो IT cell है, वो साइकोलॉजिकल एक वातावरण बनाती है कि अगर ऐसा लिखेंगे तो मुसलमान, अब जिस बंदे से मेरी बात हुई अभी संभल में, उसने ये कहा कि मुस्लिम पत्रकार वगैरह भी कवरेज करने नहीं जा रहे हैं डर से, क्यों कि ऐसे ही बदनाम किया जा रहा। हो गया ना माइनस। अब मुस्लिम प्रोटेस्ट में भी नहीं जाएंगे, हो गया माइनस। अब कुछ हिंदू जो जाना चाहते हैं वो इसलिए नहीं जाएंगे, ओ मियाँ लोग करवा रहा था ये हंगामा, उनको भी रोका, इधर मुसलमान को रोका। देखिए क्या मतलब एटम बम काम नहीं करेगा जो इनका साइकोलॉजिकल बम काम कर रहा। ये सारे खेल IT cell के द्वारा खेले जा रहे हैं और समाज में इतना विघटन है। कल सफदरजंग अस्पताल में जब मैं पहुंचा और वहां के दृश्य को आपने भी कवर किया, कई लोगों को आपने अनुभव किया होगा। कांग्रेस के नेता अलग, पीएल पुनिया जी पहुंचे थे, राजेश लिलोठिया जी पहुंचे थे, जय किशन जी पहुंचे थे, अलग गिरोह, ठीक है, चंद्रशेखर जी पहुंचे थे, अलग गिरोह, संदीप वाल्मीकि जी पहुंचे थे, अलग गिरोह, वो बावरिया जी की टीम अलग गिरोह, अलग अलग। क्या मतलब है? मुद्दा समाज का है, मुद्दा मनीषा बहन को न्याय दिलाने का है, तो आप टुकड़ों में समाज में भी बट रहे हैं, एससी में भी बट रहे हैं, ओबीसी में भी बट रहे हैं, अपर कास्ट में भी बट रहे हैं। ठाकुर है तो नहीं बोलेंगे क्योंकि योगी जी के खिलाफ कैसे बोलेंगे? नहीं, हम बोलेंगे। यदि कोई मुसलमान ही भी ऐसा करता, जब अलीगढ़ में टिंकल की घटना घटी थी, मैं पहला व्यक्ति था जी न्यूज़ पे मैंने कहा था कि जो सबसे सख्त से सख्त सजा संविधान में, देखिए संविधान से हटकर बात नहीं होगी। लोग कहते हैं ना लाओ मुझे मेरे हवाले कर दो मैं मार दूंगा, अबे तू कौन होता मारने वाला? संविधान ने तुझे इसकी अनुमति दी है क्या? संविधान में जो आप रैपिड कर सकते हैं, फास्ट से फास्ट जो सुनवाई कर सकते हैं वो कीजिए।
अब इस घटना को देखते हुए योगी सरकार है वो बहुत एक्शन में आ गई है, एसआईटी टीम गठित कर दी है। अब लग रहा है कि कुछ इस मामले में
नहीं नहीं, मेरी मांग है आप मोदी सरकार का बचाव मत कीजिए, ये मत कहिए कि एक्शन में आ गई है। एक्शन में रहती तो ये घटना नहीं घटती, घट गई घटना। जो हाथरस एसपी का बयान है वो अति निंदनीय है, मैं उसकी निंदा करता हूं। हाथरस एसपी को अविलंब जो है निलंबित किया जाए और संबंधित थाने के एसओ को निलंबित किया जाए, तब जाकर न्याय, बाकी तो न्यायालय अपना काम करेगी। देखिए इसमें हम लोग जो कुछ भी कर रहे हैं ये न्यायालय तक संदेश जाना चाहिए कि समाज में एक आक्रोश है, सरकार तक जाना चाहिए, प्रशासन को ये लगना चाहिए कि हम इस तरह से चुपचाप बैठे रहेंगे तो समाज चुपचाप नहीं बैठेगा, समाज सड़क पर उतरेगा, बोलेगा। ये प्रशासन को संदेश जाना चाहिए, इसलिए हम धरना करते हैं। धरना हम लॉ एंड ऑर्डर को डिस्टर्ब करने नहीं करते हैं। धरना का उद्देश्य होता है, एक प्रतीकात्मक धरना होता है, एक, एक सिंबॉलिक प्रोटेस्ट है कि आप ये हमारा एक मैसेज जाना चाहिए सरकार तक कि हम बैठेंगे नहीं, और डेमोक्रेसी में ये हमको दिया भी गया अधिकार, तो हम उसका प्रयोग करते हैं, हम लॉ एंड ऑर्डर को डिस्टर्ब नहीं करते। लेकिन एक एसपी जो संवैधानिक पदों पर बैठा हो और सर वो कह रहा हो कि नहीं ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं, वैसा तो कुछ हुआ ही नहीं, एसपी का बयान है कि वो तो पहले ये बोली और वो बोली।
घर के जो परिवार के जो लोग हैं उनको डेड बॉडी वो बोल रहे हैं, बता रहे हैं कि मतलब उनको सौंपा नहीं गया है, उनसे बिना बताए ही डेड बॉडी को जला दिया गया है। इस तरीके से घटना
वो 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 पुलिस का विशेष अधिकार है और उस पर आप बोल तो सकते हैं, आपत्ति जता सकते हैं, लेकिन जब लॉ एंड ऑर्डर की बात होती है तो पुलिस को यह अधिकार है।
नहीं, ऐसे मामले में लॉ एंड ऑर्डर को पूरा फॉलो किया जाता है, लेकिन जब ऐसी बर्बरता
हाँ, बस यही यही मैं लौट रहा हूँ कि जब सर पुलिस ये कहती है कि हमको ये भय है कि अगर हम डेड बॉडी को सौंपेंगे तो उसके बाद यहाँ पर एक बवाल मचेगा, एक शोर शराबा होगा जो हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, फिर बल का प्रयोग करना पड़ जाएगा, जो एक बड़ी घटना फिर बन जाएगी। इसीलिए हम लोग इस तरह की का, का काम करते हैं। वो संवैधानिक होता है, उनका वो विशेष अधिकार है, ठीक है, वहाँ तक तो हम विरोध नहीं करते हैं। लेकिन जो काम आप आज कर रहे हैं वही चीज़ पहले आपका कहाँ लॉ एंड ऑर्डर था कि चार लड़का किसी लड़की को घसीट कर ले जा रहा है तो वो लॉ एंड ऑर्डर का विषय नहीं था क्या? और इतनी बड़ी घटना घट गई, आप एक्टिव नहीं हुए, जब हल्ला हंगामा शुरू हुआ तो आप गिरफ्तारी कर रहे हैं, और गिरफ्तारी चार कैसे, हम कह रहे हैं चालीस है तो क्या करोगे? अब हम पुलिस से पूछ रहे हैं कि चालीस थे, है क्या जवाब आपके पास? आपने कैसे मान लिया कि वही चार थे? ये अपने आप में एक प्रश्न बना हुआ साहब। उसकी हड्डी तोड़ दी गई, चार लड़के, एक लड़की का हड्डी पंजरी नहीं तोड़ सकता, जुबान नहीं काट सकता, ठीक है। और वो खेत में वीरान में भी वो लड़की अगर चिल्लाएगी ना, चार लड़के के काबू में नहीं आएगी। और मनीषा कोई माने टूटी मरी बीमार लड़की नहीं थी, वो बहादुर लड़की थी, स्वस्थ लड़की थी।
इसलिए चार नहीं थे, ये सीबीआई जांच होनी चाहिए और अधिक थे उनकी भी गिरफ्तारी हो। पुलिस बिल्कुल छुपा रही है, पर्दा डाल रही है सच्चाई पर। यही कारण है कि पुलिस के बयान आरे टेढ़े आ रहे हैं, कभी कुछ कह रही है कभी कुछ कह रही है। पहले तो पहले मैंने संबंधित थाना के एसओ को और जिला के कप्तान को इसको निलंबित किया जाए और सीबीआई की जांच करवाई जाए और पीड़ित परिवार को एक करोड़ का जो है कंपनसेशन दिया जाए, ये बिल्कुल ज़रूरी है। और जब तक ये नहीं होगा तब तक ये प्रोटेस्ट उसके फेवर में चलता रहेगा। और रही बात के सोशल मीडिया पर तरह तरह की बातें जो देखी जा रही हैं, कुछ लोग जातिवादी मानसिकता का भी परिचय दे रहे हैं, कुछ लोग उस बच्ची के विषय में कुछ अलग अलग बातें लिख रहे हैं। मैंने देखिए, मैं उस शब्द को दोहरा नहीं सकता, लेकिन ये जो लोग भी कर रहे हैं मेरे भाई, काहे जिस जाति से उनका संबंध हो मेरे भाई, आप बहन अगर मनीषा को नहीं मानते हैं तो आपको हम सामाजिक ही नहीं मानते हैं। ये मेरा फाइनल बात। ये
अच्छा, जब भी देखा जाता है कि जब भी सरकार के ऊपर कुछ बात आती है तो इनकी गाड़ी पलट जाती है। क्या है मतलब इस तरीके के कोई मतलब इस तरीके कोई बलात्कार करने वाला कोई हो, चाहे इस तरीके की घटनाएं लगातार जब सामने आती हैं देश के सामने में, दुनिया के सामने में, उनकी गाड़ी कभी नहीं पलटती है। इसके पीछे
आपको पता है कि मुंबई से अभी एक अभियुक्त को पकड़कर लाया जा रहा था और दुर्भाग्य से वो भी मुसलमान था और गुंडा एक्ट के तहत उसकी गिरफ्तारी मुंबई में हुई और उसको गाड़ी से लाया जा रहा। मुंबई से गाड़ी से क्यों मुजरिम को ला रहे थे? इतना लंबा सफ़र आप गाड़ी से क्यों करते हैं? पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न है कि गाड़ी पलट गई मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में मामा जी की हुकूमत है। मामा जी के विषय में कुछ ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। मामा भांजा दोनों एक ही कैटेगरी के हैं, चाहे वो योगी हो या मामा हो। अब भांजे मामा कहा जाएगा, चूँकि योगी जी भी मामा ही कहते हैं, पता नहीं कौन संबंध इन लोग का पुराना दुराना है, और दोनों हैं भी इस कैटेगरी के। पलटी गाड़ी पुलिस वाले को खरोच भी नहीं लगा, वो अभियुक्त मर गया। न उस गाड़ी की तस्वीर किसी मीडिया ने चलाई, किसी मीडिया ने नहीं चलाई कि पलटी कैसे, क्या स्थिति हुई और वो अभियुक्त मर गया तो मरा कैसे। लेकिन अब मुसलमान था बेचारा, ये बता रहे हैं दलित था बेचारा। ये मानसिकता जो इस देश में है ना, इसको ख़त्म करने की आवश्यकता। बेचारा क्यों है, भारत का नहीं है क्या? तो सब जब नहीं बोलेगा, ये जो गाड़ियां पलट रही है ना, जब तक इस सरकार को उसी तरह नहीं पलटेंगे तब तक ये समस्या का समाधान नहीं होगा। ये सरकार एक एक करके एक एक करके संवैधानिक व्यवस्थाओं को कमज़ोर कर चुकी। अब मैंने वो महाराजा वाला स्टाइल है, बोल दिया तो बोल दिया, कोई मंत्रिमंडल नहीं, कोई सलाहकार नहीं, कोई जनता नहीं, सुनना पड़ेगा।
ऐसे बलात्कारियों की कभी गाड़ी पलटने का लग रहा है, कभी आशंका कभी बनेगा ऐसे?
देखिए, अभी तो कई गाड़ियां और पलटेंगी, लेकिन जनता से हम कहते हैं कि बहुत जल्द आप इस सरकार को पलटिए, नहीं तो गाड़ियों के पलटने का सिलसिला नहीं रुकेगा। किस दिन मेरी गाड़ी पलटा दे, अभी मैं अपने विषय में भी कहता हूँ, डरता तो रहता हूँ। देखिए, डर इंसान स्वभाव है इंसान का, हर इंसान डरता। बोलने वाले आप जितने सोशल एक्टिविस्ट देख रहे हैं ना, सोशल मीडिया पर देख रहे हैं आप, सोशल मीडिया वाले को धन्यवाद है कि लोग सोशल एक्टिविस्ट की आवाज़ तो कम से कम बुलंद कर रहे हैं। ये सब तलवार की धार पे है साहब, सब। किस दिन किनकी गाड़ी पलटेगी कहना मुश्किल।